वंस अगेन वेल्कम बैक टु माइड फैनल आज आपको मेमोज के बिजनेस के बारे में बताएंगे कैसे आपको दुकान खोलना है और कैसे आपको इस्टार्ट अप करना है अगर आपके पैस पैसे नहीं है तब भी आप कैसे ओली 30,000 रुपए में आप जो है मेमोज का काम फूड लाइन में और जैसे समोशे जली भी कशोरी कुछ भी आप बनाते हो और आपकी दुकान नहीं चलती है तो मुझसे आप अड़वाइज ले सकते हैं जिससे आपकी दुकान जो है धरले से चलने लग जाएगी तो आज हम मेमोज के बारे में आपको बताने वाले हैं क कि मेमोज का विजनेस करके कैसे आप दो लाग रुपए मेहने तक इंकम कर सकते हैं तो आपका समय बुरबाद ना करते हैं चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं सारा प्रोसेस तो मेमोज बनाने के लिए आपको सबसे पहले आपको एक ग्रेंडर चाहिए होगा इसके बाद मेमोज मेकिंग मेशीन आती है उसको लेना होगा नहीं तो आप आप से भी बना सकते हैं है ओछे बनाएंगे तो आपको थोड़ा ज्यादा डाइम लगेगा और उसलिए बैस्ट रहे गा तो मेमोज बनाने के लिए आपको लेना है मुन केजी मैदा एक के एक के जी मैदे का दाम हुआ आपका 35 रुपीश 35 अप्रॉक्समेटली एंड आपका जो अधर मटेरियल लगता है मालीजे 20-25 रुपाय तो आपने एक के जी मैदा में 90 मेमोज बना है तो आपको शेलिंग कितने करने हैं शेलिंग आपकी मालीजे आप 10 रुपाय पुलेट दे इस प्रकार से आपका मेमोज जो हुआ 90 इसकुल टू 180 रुपीस तह इसमें आप च्प 1110 रुपए लागत आ रहा है इसके बाद जो है आपका पर के जी मैदा के हिसाब dialogues Spanish कि सक्षे télé करेंगे और आपका जो है टोटल सेव टोटल सेविंग आपकी होगी साथ से आप छो रुपए और यह दिया आप पाचास केजी मैदा के मेमोज बनाते हैं तो आपकी शेलिंग होगी टोटली नो हजार रुपए की शेलिंग नो से दस हजार रुपए की शेलिंग अप्राक्समेटली होगी और आपका सेविंग इसमें साड़े तीन हजार से लेकर चार हजार रुपए के बीच में आपका एर्निंग हराम से हो सकता है और इसके बाद आप यह कुंटल यह कुंटल मैदे का मेमोज आप बेचते हैं तो आ 18 से 20 हजार रुपए की आपकी शेलिंग होगी जिसमें आप साथ से आठ हजार रुपए आपका इजली ही सब कुछ आपका गैस चार्ड आपका मेहनत लेवर चार्ड सब कुछ काटके आपका जो है साथ से आठ हजार रुपए आपका इजली ही बच सकता है तो इस प्रकार स तो आपको जो है में चार हजार रुपए डेली का सेलिंग हो रहा है इस पकार से आपका जो है एक लाख बीश हजार रुपए पर मंथ इंकम हो सकता है अराम से और यह आप कि यह एक कुइंटल का सेलिंग करते हैं तो आपका जो है 7-8000 रुपए उससे भी ज्यादा हो सकता है और डिपेंट करता है कि आप मेंच का साइज कितना बड़ा बनाते हैं आप ज्यादा छोटा बनाते हैं तो दस रुपए के आप पांच़े देंगे आप थोड़ा का तीन भी दे सकते हैं और और भी ज्यादा बड़ा बनाते हैं तो आप 20 रुपए 25 रुपए का तीन पीस दे सकते हैं तो डिपेंट करता है आप कितने साइज का मेमोज बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से आप शेलिंग कर सकते हैं कोई भी कैडिगीरी का आप विजनेस की यह समोसा हो जिलेडी हो कचोओरी हो एक चोले बटर है कोई भी चीज हो आप जिस प्रकार से सेलिंग करते हैं जिस प्रकार से आप शेर्व करते हैं उची हिसाब से आपका मर्जिन है आपने सस्ता बेचना सालू किया सस्ता बेच रहें तो आपको कम मर्जिन होगा स्टार्टिंग में क्या करना क्या होता है कुछ UN यह मुझा सब्सक्राइब आपको दूकान खुलने के समय आपको क horizon किस्टूमर पकरने होते हैं आप जहां कहीं भी आप अपन Northern लगाते हैं तो उस लोकेशन में आपको जानने में लोगों को वक्त लगता है कि यहां भी कुछ मिलता है यह दि आपके पास बंदा कभी एक बार आता है अगर आपको उसका टेस्ट अच्छा लगा तो बंदा फिर दो बंदों के लिएक आएगा फिर दो बंदे फिर और लेके आएगे इसी प्रकार से आपकी ओडियंस बढ़ती जाएगी और जिस प्लेट में आप मुझे को सब्व करेंगे वो प्लेट उसकी लुकिंग काफी अच्छी होनी चाहिए और आपकी जो दुकान है वह भी काफी अच्छी होनी चाहिए देखी इस कि दिख रहा है इस टाइप की दुकान आपको कम से कम ऐसा इस्टाल आपको बनवाना चाहिए जिससे की आपका धंदा जो है अच्छे से चले और आप भी अच्छे कपड़े पहने दुकान पर साप सफाई रखें और हमेशा साप सफाई रखें अच्छे अच्छे रहें और आपकी दुकान धडलों से चलेगी इसमें कोई टेंशन नहीं है बिडिनेश इड्वाइज लेने की लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जॉइन कर सकते हैं तो डिस्क्रिप्टन बॉक्स में हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है यदि आपके मुन में कोई भी इंक्वारी है तो आप हमें टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं अद्रवाइज हमें आप कमिंटी भी कर सकते हैं यदि आपको मेरे वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा हम ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो आपके सामदे लाते रहेंगे और एक बात और आपको बताना चाहूंगा कि यदि कोई भाई अपना इस्टा वृड्य-पारडे का आपल आपपको हम 2 3 दिन देंगे किस प्रकार से आपको दुकान को प्रें और हाइलाइट करना और नोंस प्रकार से